गाइस मेरे पास अभी है वीवो का brand new smartphone Vivo Y51, so eight G B one twenty eight G B India में मिलता है एटीन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर। और बहुत सारे भाई लोग मुझे कमेंट करें इसका unboxing लेकर आने के लिए, तो आज हम इसका अनबॉक्स करेंगे और एक रिव्यू आप लोग के साथ शेयर करेंगे कैसा होने वाला है स्मार्टफोन। यहाँ पे आपको 5000 थाउजेंड एम एच की पावरफुल बैटरी देखने को मिल जाएगा और 48 मेगापिक्सल कैमरा देखने को मिल जाएगा और भी बहुत सारे हाईलाइट फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो वीडियो को आप जरूर एंड तक देखते रहना, एंड में बताऊंगी क्या स्मार्टफोन आपके लिए कितना बेटर होने वाला है। तो सबसे पहले चलिए अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर सबसे पहले क्या क्या मिलता है। यहाँ पे सिंपल सील को ब्रेक करते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या मिलता है। सबसे पहले इस रैप को मैं हटा देता हूँ, यहाँ पे जो इस रैप को हटा देता हूँ और सील को ओपन करते हैं और बॉक्स को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद देखते हैं बॉक्स के अंदर सबसे पहले क्या क्या मिलता है। यहाँ पे सिंपल बॉक्स को ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे और एक बॉक्स देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको वीवो का लोगो भी देखने को मिलेगा, जो आप यहाँ पे देख सकते हो वीवो का लोगो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या मिलता है। यहाँ पे आपको बॉक्स के अंदर सबसे पहले सिम रिजेक्टर पिन देखने को मिलता है और उसके साथ कुछ मैनुअल गाइडबुक, आप इसको पढ़ भी सकते हो। इसको अभी मैं साइड में रखता हूँ और उसके साथ साथ टीपीयू केस यू की बैक केस देखने को मिलेगा। नॉर्मल सा टीपीयू केस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और देखते हैं बॉक्स के अंदर और क्या क्या है, इसके अंदर कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे स्मार्टफोन, इसको अभी मैं साइड में रखता हूँ और देखते हैं बॉक्स के अंदर और क्या क्या मिलते हैं। दोस्तों यहाँ पे सिंपल बॉक्स को यहाँ पे आप देख सकते हो। यहाँ पे आपको 18 वाट का एक फास्ट चार्जर देखने को मिलता है। यहाँ पे यू की अडेप्टर आपको यहाँ पे 18 वाट का देखने को मिलता है। और यहाँ पे आपको टाइप सी केबल भी देखने को मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो टाइप सी केबल यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और उसके साथ साथ आपको यहाँ पे जो ईयरफोन यू की हेडफोन देखने को मिलता है, जो वीवो का हर एक स्मार्टफोन के अंदर देता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों। यहाँ पे आपको ईयरफोन भी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले स्मार्टफोन को यहाँ पे रैप से बाहर निकालता हूँ और इसका डिज़ाइन देख सकते हो दोस्तों, माशाल्लाह डिज़ाइन आपको देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे आपको इसी प्राइस के अंदर बैक साइड की तरफ पॉलीकार्बोनेट का बॉडी देखने को मिलेगा, जो कि इतना अच्छा डिज़ाइन भी नहीं है दोस्तों। यहाँ पे आपको बैक साइड की तरफ पॉलीकार्बोनेट का बॉडी देखने को मिलेगा। इतना प्राइस देकर आप एक स्मार्टफोन खरीद रहे हो, यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट बॉडी देखने को मिलेगा। तो और इसका वेट देख सकते हो वन एट नाइन ग्राम वेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो वेट थोड़ा ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे जो कैमरा का डिज़ाइन बहुत ही बढ़िया सा जो कैमरा का डिज़ाइन देखने को मिलेगा, एक फ्लैगशिप की तरह डिज़ाइन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और नीचे की तरफ थ्री पॉइंट Five M M headphone jack, secondary microphone, type C charging port, speaker देखने को मिलेगा। राइट साइड की तरफ पावर बटन के ऊपर fingerprint sensor and volume up down button देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ सेकेंडरी माइक्रोफोन भी देखने को मिल जाएगा एंड यहाँ पे आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। दोस्तों ओवरऑल इसका डिज़ाइन के बारे में बात करें तो इसका डिज़ाइन मुझे इतना भी खास नहीं लगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपको पॉलीकार्बोनेट का बॉडी देखने को मिलेगा। और यहाँ पे इसका डिस्प्ले के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको six into five eight इंची एक फुल एच डी प्लस आपको यहाँ पे एक I P S display देखने को मिलेगा, जो कि वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आने वाला है। और इसका जो बेजल्स नीचे जो चेन होने वाला है बहुत ही छोटा देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों इसी प्राइस के अंदर अभी हर एक स्मार्टफोन पाँच सौ डिस्प्ले दे रहा है और यहाँ पे 2020 का ज़माना शेष होने जा रहा है। और यहाँ पे जो वीवो ने क्या दिया, यहाँ पे वाटर ड्रॉप नॉच के साथ डिस्प्ले दिया, ये मुझे अच्छा नहीं लगा। लेकिन यहाँ पे जो डिस्प्ले का वीडियो क्वालिटी आपको बहुत ही बढ़िया सा देखने को मिलेगा। इसका वीडियो सैंपल आप देख सकते हो, बहुत ही बेटर आपको वीडियो क्वालिटी देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे आपको जो वाटर ड्रॉप नॉच के साथ डिस्प्ले देखने को मिलेगा, ये मुझे अच्छा नहीं लगा। ऐसे भी दोस्तों आपको क्या लगता है, आप पाँच सौ डिस्प्ले पसंद करते हो, कौन सा डिस्प्ले पसंद करते हो वो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर आपने आउटडोर में स्मार्टफोन को यूज़ करेंगे तो कोई भी प्रॉब्लम आपको यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा डिस्प्ले में। मैं खुद यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, देख सकते हो कोई प्रॉब्लम नहीं दिखाई दे रहा है। ओवरऑल डिस्प्ले ठीक ठाक देखने को मिलेगा। और यहाँ पे इसका प्रोसेसर के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पे क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का सिक्स सिक्सटी फाइव प्रोसेसर देखने को मिलेगा। दोस्तों इसी प्राइस के अंदर अभी हर एक स्मार्टफोन इससे बहुत ही बढ़िया सा प्रोसेसर दे रहा है, गेमिंग प्रोसेसर दे रहा है। लेकिन यहाँ पे आपको जो ई ई ए प्रोसेसर देखने को मिलेगा, अगर आपने यहाँ पे call of duty PUBG game खेलना चाहते हो तो इतना बेटर तरीके से इसके अंदर खेल नहीं सकते हो, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लैग वगैरह यहाँ पे आपको दिखाई देगा। लेकिन अगर आपने फ्री फायर गेम खेलना चाहते हो बहुत ही आसान तरीका से खेल सकते हो। और मैंने बहुत सारे ऐप्स को ओपन भी किया था जो सारे के सारे रैम के अंदर था। और दोस्तों यहाँ पे आपको 5000 थाउजेंड एम एच की काफ़ी पावरफुल बैटरी देखने को मिलेगा, टाइप सी केबल एंड यहाँ पे आपको 18 वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा। जो बैटरी बैकअप होने वाला है काफ़ी बढ़िया सा बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद बात करें इसका कैमरा के बारे में, बैक साइड की तरफ आपको देखने को मिल जाएगा ट्रिपल कैमरा, जिसका मेन सेंसर होने वाला है 48 मेगापिक्सल का और उसके साथ साथ 1 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर लेंस। सेल्फी में आपको देखने को मिल जाएगा 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। मैं ऑब्वियसली इसका कुछ फोटो सिंपल दिखा देता हूँ, देख सकते हो मुझे बहुत ही अच्छा लगा इसका जो पिक्चर क्वालिटी। वीवो का स्मार्टफोन कैमरा क्वालिटी तो बहुत ही बढ़िया सा मिलेगा, जो सिंपल पिक्चर क्वालिटी देख सकते हो और प्रोटेक्ट पिक्चर क्वालिटी भी आप देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया सा लगा। ऐसे भी दोस्तों आपको क्या लगता है वो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। इसका पिक्चर क्वालिटी आपको कैसा लग रहा है वो आप कमेंट करके जरूर बताना। और अब बारी है स्मार्टफोन आपके लिए कैसा होने वाला है मेरा कंक्लूजन पार्ट। तो मैं कहूँगी इसी प्राइस के अंदर और भी बहुत सारे स्मार्टफोन है, आप उन सारे स्मार्टफोन के पास जा सकते हो, क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पे जो वाटर ड्रॉप नॉच के साथ डिस्प्ले देखने को मिलेगा, बैक साइड की तरफ पॉलीकार्बोनेट का बॉडी देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको जो प्रोसेसर इतना भी बेटर नहीं देखने को मिलेगा। ऐसे भी आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता है अगले न्यू वीडियो में, तब।